सितापुर में रेब के बाद हत्या का सलसिला नहीं थम रहा। आए दिन रेब के बाद हत्या की घटनाएं जिले की कानून विवस्था को आइना दखा रही है। तैज़ा मामला तंबौर थानाचेतर के ग्राम सुमेर डीह का है। जाहे गलित यूती के साथ तीन लोगों ने दुसकर्म कर घर के कमरे में फांसी के फंदे से लटका दिया। जिसके बाद पूर एलाके में हरकम समझ गया। वहीं गाओं में मातम छा गया। ग्रामिलों ने इसकी सूचना खेत में काम कर रहे पिता को दी। जिसके बाद पिता ने थाना तंबौर पहुचकर पोलिस को तीनों लोगों के खिलाप उनकी बेटी का रेप कर हत्या करने का आरूप लगाते हुए तहरी डी। हरकत में आई पोलिस सीनों अभ्योगतों को हिरासत में लेकर पूच्टाच कर रही है। अम्रत्का के शोग को पूच्ट माटम हेतु जला मुख्याले भेज दिया है। बताते चले कि तंबौर थाना इलाके के सुमेर्डी निवासी 18 वर्षिय सोनो कुमारी की पिता राम सन पर पहुचे पुलिस अधिक्षक गुले सुशील चंदिभान, एस्पी उत्तरी प्रकाश कुमार, सीयो बिस्वा, विशेक प्रताप, अजय, प्रभारी निरिक्षक तंबौर, सुरेश कुमार पटेल आदिने मौके पर पहुच कर जाँच परताल की। वितानाम सनी की तहर करने का घिराओ करने जाते समय पुलिस ने सभी को लहरपुर से पहले ही रोख लिया। इस गरना के बाद पुरिजले में संसिनी फैल गई है। एक हपते के अंदर रेप किये दूसरी घटना है जिसने कानुन विवस्था को आइना दिखाया है। इस मामले में इस प्रतरी प्रकाश कुमार ने जानकारी देते हुए बताया। मौके पे पुलिस कर्वी मौजूद हैं। कानुन विवस्था की स्थिती सामानने है। प्रकरण में संपूर्ण विवेचनात्वक करवाई पूर्ण करके सिग्रता पूर्वक इसे न्याले प्रिशित कराया जाएगा। ताकि सिग्रही फास्ट्रेक पोर्ट में इसका सामाने हैं।